इस कॉकटेल का नाम है butterscotch tequila Slammer और ये बहुत आसान एक कॉकटेल है। चलिए कॉकटेल को बनाते हैं। ये रहा इंग्रेडिएंट लिस्ट। पहले आपको एक शानदार ग्लास चाहिए और वहां पर चाहिए आपको, मैं देना चाहिए थोड़ा सा आइस, तो मैं आइस थोड़ा जुगाड़ कर लेता हूं एंड थोड़ा सा आइस मैं पोर कर देता हूं। थोड़ा सा और चाहिए। ओके, अरे किधर जा रहा है भाई, किधर जा रहा है? ओके, now इसमें देना क्या है, tequila 45 ml या 60 दोनों ही चलेगा। तो मैं यहाँ पर 60 ml tequila दूंगा। ये 60 ml मैंने दिया Sauza gold tequila, by the way yes tequila gold. आपके पास अगर सिल्वर tequila है तो भी आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड्स। अब इसमें लाइम जूस आपको ऐड कर देना है। लाइम जूस मैंने ऑलरेडी स्क्वीज करके रखा था, फ्रेशली स्क्वीज्ड लाइम जूस, तो मैं ये दूंगा अराउंड 15 ml। चलिए, तो लाइम जूस भी हो गया। अब इसको थोड़ा सा स्टर कर लेते हैं। नाउ इसमें आपको ऐड करना होगा मरिम्बुला का butterscotch, tequila से butterscotch कभी सोचा है आपने? देखिए मरिम्बुला कंपनी का butterscotch crush, ये आपको देना होगा अराउंड 40 ml के करीब करीब। थोड़ा सा डोमिनेटिंग चाहिए इसका फ्लेवर, तो मैंने 45 ml दे दिया। अब इसको थोड़ा सा और स्टर कर लीजिए। बाय the way, अगर आपके पास marimbula crush नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं यार, मंगवा लीजिए। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से खरीद सकते हैं। अब अच्छा करके स्टर करने से क्या होगा, ये जो जितने भी अलग अलग लिक्विड है ये इकट्ठा मिल जाएंगे और मरिम्बुला का जो क्रश है ये थोड़ा थिक होते हैं, तो ये आराम से घुल मिल गया है। अब इसमें देना क्या है, फिर आपको थोड़ा सा आइस देना होगा, तो मैं फिर आइस दे देता हूं। ओके, अब टॉप अप करना है, बट उससे पहले एक छोटा सा ट्विस्ट, और वो है 30 ml orange juice. देकर देखिए कितना मस्त लगता है। तो मैं 30 ml orange juice दे दूंगा यहां पर। ये इसमें एक अलग सा फ्लेवर को ऐड करेगा ये 30 ml orange juice, और इसी से ना आपका मिक्सोलॉजी स्किल जो है ना बहुत आगे जाएगा। आप पोर कर दीजिए सोडा, बस आपका कॉकटेल बन के रेडी है। आपको अगर सोडा के अलावा जिंजर एल भी चलेगा, अगर आपके पास जिंजर एल है आप वो भी दे सकते हैं, बट सोडा it's best क्योंकि इसमें कोई मीठापन है नहीं, और ये जो मरिम्बुला का जो मीठापन है कुछ हद तक इसको रिड्यूस करेगा। अब गार्निश के तौर पे मैं यहाँ पर कुछ फ्लावर का पार्ट पंखुड़ियों को लेकर आया हूँ, उसी को मैं ऊपर से ऐसे दे दूंगा। कुछ फ्लावर दे दीजिए, मस्त लगता है देखने में, है ना। ये देखिए, तो कॉकटेल बन के तैयार है। ये लीजिए स्ट्रॉ, मैं चेक कर लेता हूँ कि कैसा लग रहा है। ओह वाह, Butterscotch का टेस्ट, साथ में लाइम, हल्का ऑरेंज जूस एंड tequila का स्वाद, मतलब एक अलग ही लेवल पे आपको ले जाते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगता है तो यार please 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 like, share and subscribe करना मत भूलेगा। मिलते हैं बहुत जल्द एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Please drink responsibly and don't drink and drive. जय हो।